हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Amroha classes में। प्यारे बच्चों, मैथ्स में हमारा चैप्टर चल रहा है चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक है, जिसकी दो क्लास हम पहले ही कंप्लीट कर चुके हैं, ये तीसरी क्लास है। अगर पहली क्लास हमने नहीं देखी है तो प्ले लिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएंगी, वहां जाकर देख सकते हैं, ठीक है। तो आज हम इस चैप्टर को बहुत अच्छे से कंप्लीट करने वाले हैं, तो चलते हैं क्लास शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने है। प्यारे बच्चों, जब भी आप एग्जाम में जाओ तो आपको सबसे पहले क्या करना है, क्वेश्चन को आपको पढ़ना होता है। क्वेश्चन में हमको क्या दिया हुआ है और क्या हमसे पूछा गया है। आप अगर आपने अच्छे से पढ़ाई की है, अच्छे से प्रैक्टिस की है, तो जब आप क्वेश्चन को देखते ही जब पढ़ोगे तो आपको पता चल जाएगा कि सर ने ये क्वेश्चन इस टाइप से कराया था और आप बहुत आसानी से उस क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या क्वेश्चन की लैंग्वेज समझ में आनी चाहिए, तो क्वेश्चन को अच्छे से समझा करो, रटा मत करो, क्वेश्चन को समझा करो कि इस क्वेश्चन को किस टाइप से सॉल्व करना है, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन आपके सामने है, इसमें बोला गया है ग्यारह हजार रुपये की धनराशि का ऋण लिया गया। ऋण का मतलब क्या होता है, कर्ज। क्या होता है, कर्ज होता है एक तरीके से, ठीक है। उसे दो एक समान वार्षिक किस्तों में वापस करना है। उसे कितनी किस्तों में, दो एक समान वार्षिक किस्तों में वापस करना है। यदि उस पर चक्रवृद्धि ब्याज बीस परसेंट वार्षिक देना हो तो प्रत्येक किस्त की धनराशि कितनी होगी, प्रत्येक किस्त की धनराशि कितनी होगी। इन क्वेश्चन को बोलते हैं किस्तों वाले क्वेश्चन। क्या बोलते हैं, किस्तों वाले क्वेश्चन। किस्त तो सब बच्चे जानते हैं, कोई ऐसा तो नहीं है जिसको किस्त का ना पता हो किस्त क्या होती है। कभी आपके घर में से भी किसी ने या आस पड़ोस से बाइक निकालता है कोई किस्तों पर, कोई कार निकालता है किस्तों पर, कोई कुछ निकालता है, ठीक है। तो जब निकालते हैं तो वो क्या करता है, जिससे हम लेते हैं वो हमारी किस्त बांध देता है कि तुम्हें इतने इतने रुपए की इतनी किस्तें तुमको जमा करनी है, ठीक है। ऐसे ही होता है ना, तो सभी बच्चे किस्तों को जानते होंगे। तो अब क्वेश्चन सोल्व करेंगे, किस्तों वाले क्वेश्चन किस तरीके से हम सोल्व करेंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको दर को पकड़ना है, ठीक है। किसको पकड़ना है, दर को पकड़ना है। सभी बच्चे जानते हैं, सभी बच्चे जानते हैं दर के बारे में। पिछली क्लास जिसने देखी है सभी को पता होगा बीस परसेंट क्या है, इसमें चक्रवृद्धि ब्याज की दर दे रखी है। तो बीस परसेंट की सबसे पहले आपको फ्रैक्शन पता होनी चाहिए। हर बच्चे को पता होगी जो बच्चा मेरी रेगुलर क्लास लेता है। बीस पंजे सौ, एक बट्टे कितनी होती है, पाँच। सबको पता है कैसे निकालते हैं, ठीक है, सब कुछ पहले बता चुका हूँ, क्लियर है। तो हम डायरेक्ट करने वाले हैं इसको। एक बटे पाँच होती है तो पाँच से कितनी हो जाएगी, छः।
पाँच से छः। किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं जो रेगुलर क्लास लेता है? पाँच से कितनी हो गई? छः। अब इसने क्या बोला है, उसे दो एक समान वार्षिक किस्तों में वापस करना है। उसे दो एक समान वार्षिक किस्तों में वापस करना है। कितनी? दो। कितनी? दो। तो दो बोला है तो क्या करेंगे, इसका स्क्वायर कर देंगे। ठीक है, इनका क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे। ट्वेंटी फाइव हो गया और ये कितना हो गया, थर्टी सिक्स हो गया। अब आप यहाँ से देखेंगे एक किस्त आ गई मेरी छः रुपये की और एक किस्त आ गई छत्तीस की, जबकि उसने बोला था उसे दो एक समान, मतलब दोनों समान होनी चाहिए। तो मेरी एक छत्तीस की है और एक छः की है, तो मुझे दोनों एक समान करनी पड़ेंगी। जब क्वेश्चन में बोला है तो एक समान करने के लिए मैं क्या करूंगा, ऊपर में छः से मल्टीप्लाई करूंगा, जब यहाँ करूंगा तो यहाँ भी करनी पड़ेगी, ये इसका रूल है। ठीक है, क्लियर है। आप क्या करेंगे, इसे ठीक से मैं लिख देता हूँ। सिक्स फाइव जा कितना हो जाएगा, छः पंजे तीस और छः छंग छत्तीस। क्लियर। अब ये दूसरा क्या था, पच्चीस से छत्तीस। किसी बच्चे को यहाँ कोई दिक्कत तो नहीं है, उसे दो एक समान हो गई किस्तें, एक समान हो गई है ना छत्तीस छत्तीस रुपए की, आपको उसे बिल्कुल ठीक है। तो हम यहाँ से क्या निकाल लेंगे, धनराशि निकाल लेंगे, जो उसने, उसने जो धनराशि ली थी ऋण पर जो ली थी, ये आ जाएगी वो धनराशि इनको जोड़ने के बाद। ठीक है, कितना हो जाएगा, तीस और पच्चीस, आपको सर फिफ्टी फाइव, पचपन हो जाएगा। ठीक है, ये क्या आ गई पचपन, जो धनराशि उन पे ऋण पर लिया गया धन। ठीक है, जो उसने कर्ज पर धन लिया था। क्लियर है, धनराशि हमारी आ गई, बट उसने धनराशि कितनी दे रखी है, पचपन की वैल्यू उसने दे रखी है ग्यारह हजार। एक की वैल्यू निकाल लेंगे, पचपन दूनी एक सौ दस, दो जीरो आ जाएंगे ये वाले। क्लियर है, एक की वैल्यू कितनी आ गई, दो सौ। मुझे क्या बताना है, प्रत्येक किस्त की धनराशि कितनी होगी। प्रत्येक किस्त कितने कितने रुपए की, छत्तीस रुपए की। तो मुझे छत्तीस की वैल्यू बतानी है। एक की वैल्यू कितनी है, दो सौ, तो छत्तीस की कितनी हो जाएगी, छत्तीस की मल्टीप्लाई कर दूंगा दो सौ से, तो कितना आ जाएगा, बहत्तर सौ। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। बताओ कोई भी दिक्कत हो तो। काफ़ी आसान क्वेश्चन था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इस टाइप के तीन से चार क्वेश्चन हैं, थोड़ा पेशेंस रखिए, अगर नहीं समझ में आया तो नेक्स्ट क्वेश्चन जरूर समझ में आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
एक आदमी 10% चक्रवृद्धि ब्याज पर इक्कीस हजार रुपये का ऋण लेता है। हर वर्ष के अंत में उसे बराबर कितनी राशि देनी पड़ेगी कि दो वर्षों में ऋण का भुगतान हो जाए। कुछ भी नहीं है, बिल्कुल सेम क्वेश्चन की तरह है। क्या करना है, दस परसेंट है, दर कितनी है दस परसेंट, तो दस से कितनी कर दूं, ग्यारह कर दूं या नहीं, दस से ग्यारह। क्लियर है, क्योंकि दस परसेंट की फ्रैक्शन होती है एक बटे दस, तो दस से कितनी हो जाएगी, ग्यारह हो जाएगी। कितना बोला है, दो वर्षों में ऋण का भुगतान हो जाए। कितना, दो वर्षों की बात चल रही है, मतलब दो किस्तों में जमा करनी है, ठीक है। तो कितना हो जाएगा यहाँ से हंड्रेड, और ये कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी वन। किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं है यहाँ पर, किसी को भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आगे का स्टेप क्या है, आप कहोगे सर इनको समान कर लो, ठीक है, इनको क्या करना है, एक समान कर लो, क्योंकि उसने बोला है ना हर वर्ष के अंत में उसे बराबर कितनी राशि देनी पड़ेगी। तो अब यहाँ से एक ग्यारह है, एक एक सौ इक्कीस है, उसने बोला बराबर कितनी राशि देनी पड़ेगी, तो इसको भी मैं कितना कर लेता हूँ, एक सौ इक्कीस बना लेता हूँ, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, ग्यारह नाइन एक सौ दस, वन ट्वेंटी वन, हंड्रेड, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ तक किसी बच्चे को नहीं होनी चाहिए। ये कितना आ जाएगा, जितना वो ऋण लेता है, ठीक है। टोटल जोड़ा कितना आ गया, दो सौ दस। और बूझा क्या है, हर वर्ष के अंत में उसे बराबर कितनी राशि देनी पड़ेगी, तो कितनी देनी पड़ेगी हर वर्ष के अंत में बराबर, एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस, तो दो सौ दस की वैल्यू कितनी दे रखी है इसने, इक्कीस हजार, जीरो से जीरो, इक्कीस से कटेगा, कितना आ जाएगा, एक की वैल्यू सौ, एक की वैल्यू कितनी आ गई सौ, तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी एक सौ इक्कीस की, मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, सौ से, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, काफ़ी आसान क्वेश्चन है, इसको आप देखते ही लगा सकते हैं, बिल्कुल सेम क्वेश्चन है। क्या बोला गया है, दो सौ दस रुपये की राशि कर्ज पर ली गई, जिसकी अदायगी दो बराबर किस्तों में की जानी है। किसने, दो बराबर किस्तों में की जानी है। यदि ब्याज की अदायगी वार्षिक दस परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज पर की जाए तो प्रत्येक किस्त की राशि पूछी गई है। कुछ भी नहीं है, कितना है, दस परसेंट। दस परसेंट की फ्रैक्शन एक बटे दस, मतलब दस से दस से ग्यारह, ठीक है। और क्या बोला, दो बराबर किस्तों में की जानी है, दो बोला है ना, तो क्या करेंगे, इनका स्क्वायर कर देंगे। दस का स्क्वायर हंड्रेड और इसका एक सौ इक्कीस, कोई दिक्कत नहीं है। क्या बोला, दो बराबर किस्तों में की जानी है। अब एक किस्त एक सौ इक्कीस की है, एक ग्यारह की है, तो इनके क्या करेंगे, समान कर लेंगे। तो ऊपर किससे मल्टीप्लाई करूंगा मैं, ग्यारह से। जब यहाँ करूंगा तो यहाँ भी करनी पड़ेगी, रूल का आपको पता है, ठीक है। तो कितना हो जाएगा ये, एक सौ दस, एक सौ इक्कीस, सौ, एक सौ इक्कीस, ठीक है। यहाँ से कितना हो गया, दो सौ दस, ठीक है, दो सौ दस हो गया ना। ये उधार ली गई राशि, कर्ज पर ली गई राशि है, ठीक है। ये कितनी है, दो सौ दस कर्ज पर ली गई राशि। तो यहाँ से दो सौ दस है और यहाँ से भी कितनी दे रखी है, दो सौ दस। तो एक की वैल्यू कितनी आ गई, एक। तो एक से इक्कीस की कितनी होएगी, गुणा करेंगे एक से तो एक सौ इक्कीस ही रहेगी। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, यह भी काफ़ी आसान क्वेश्चन है। इसमें क्या कहा गया है, एक ऋण दो वार्षिक किस्तों में चुकाया गया। कितना, दो वार्षिक किस्तों में चुकाया गया। यदि प्रत्येक वार्षिक किस्त, यहाँ पर मिस्टेक है, ठीक है, आपके पास अगर rs aggarwal की बुक है, rs aggarwal की, ठीक है, तो आप देखेंगे जो पीली वाली बुक आती है उसका ये क्वेश्चन है जो मैंने उठाया उस बुक से, ठीक है, क्योंकि तीन चार बुक को मिक्स करके मुझे क्वेश्चन आपको लाने पड़ते हैं, क्योंकि एक टाइप के तीन क्वेश्चन मुझको रखने होते हैं जिससे बच्चे का क्लियर हो जाए, तो एक बुक में नहीं मिल पाते हैं, तो इसलिए मुझको तीन चार बुक का सहारा लेना पड़ता है। तो ये क्वेश्चन है rs aggarwal की पीली वाली बुक जो आती है, पतली वाली, जो सबसे पुरानी है, उसका ही मैंने क्वेश्चन उठाया था। तो आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर ही ग्यारह सौ बीस नहीं है, इसकी जगह आप क्या कर लेंगे, बारह सौ दस, ठीक है, कितना कर लेंगे, बारह सौ दस, क्योंकि जब आप क्वेश्चन देखेंगे और बाद में जाके उसको सॉल्यूशन देखेंगे पीछे, तो वहां पर उन्होंने क्या यूज किया है, बारह सौ दस यूज किया है, ना कि ग्यारह सौ बीस से आंसर मैच नहीं खा रहा, ठीक है। तो उन्होंने क्या यूज किया है, बारह सौ दस, टाइपिंग मिस्टेक उनसे बुक में हो गई थी। क्लियर है, क्लियर होना चाहिए। तो कितना समझेंगे इसको, कितना है ये, बारह सौ दस। एक ऋण तो वार्षिक किस्तों में चुकाया गया, यदि प्रत्येक वार्षिक किस्त बारह सौ दस रुपये की हो तथा चक्रवृद्धि ब्याज की दर दस परसेंट वार्षिक हो तो उधार लिया गया धन कितना है।
कितना उधार लिया गया धन। आपके क्या दे रखा है इसने, यदि प्रत्येक वार्षिक किस्त बारह सौ दस रुपये की हो। आपके किस्त की वैल्यू दे रखी है, आपसे क्या पूछा गया है, उधार लिया गया धन आपसे पूछा गया है। कुछ भी नहीं है, कुछ नया तो नहीं है ना। क्या करेंगे, सबसे पहले दर को पकड़ेंगे। दर कितनी है, दस परसेंट। दस परसेंट का मतलब दस से ग्यारह, सभी जानते हैं ना, ये हर क्वेश्चन में यही करते आ रहे हैं हम जब से चैप्टर शुरू करे हैं, सभी क्वेश्चन में ये स्टेप लग रहे हैं, ठीक है, दस से ग्यारह ही चल रहे हैं, कोई दिक्कत तो नहीं है किसी बच्चे को भी। अब क्या बोला है इसने, दो वार्षिक किस्तों में चुकाया गया। दो की बात चल रही है, क्या करेंगे, वर्ग करेंगे, स्क्वायर करेंगे। दस के स्क्वायर हंड्रेड, इसका कितना है एक सौ इक्कीस। क्लियर है, किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं है। दोनों को समान करेंगे, इनको तो मल्टीप्लाई ग्यारह से करेंगे और यहाँ भी ग्यारह से करनी पड़ेगी, ठीक। कितना है, एक सौ दस हो जाएगा। कितना एक सौ इक्कीस। मैं बता रहा हूँ आपको पेन उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पेन भी उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, एक बार बस आप अच्छे समझ लीजिए, ठीक है, बिना पेन उठाए क्वेश्चन कर पाओगे। हंड्रेड वन ट्वेंटी वन, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ से कितना आ गया, उधार लिया गया धन कितना आ गया, उधार लिया गया धन कितना आ गया आपको सर दो सौ दस। कितना आ गया, दो सौ दस। उसने क्या दे रखा है आपके, प्रत्येक किस्त दे रखी है बारह सौ दस रुपये की। यहाँ से प्रत्येक किस्त आप बताओ कितने की है, आपको सर बारह सौ दस, ठीक है, प्रत्येक किस्त कितने की है, बारह सौ दस की, मतलब एक सौ इक्कीस की वैल्यू कितनी दे रखी है, बारह सौ दस। तो एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपको सर दस। ये तो समझ में आता ना सभी को, कोई दिक्कत तो नहीं किसी को। एक की वैल्यू कितनी आ गई, दस आ गई। तो दो सौ दस की वैल्यू मुझसे पूछी गई है क्योंकि उसने कहा था तो उधार लिया गया धन कितना है। पहले हमें ये देता था और प्रत्येक किस्त पूछ लेता था। आपके प्रत्येक किस्त की वैल्यू दे रखी है और उधार लिया गया धन हमसे पूछ लिया, तो एक की वैल्यू कितनी आ गई, दस। तो दो सौ दस की कितनी आएगी आपको सर, दो सौ दस में दस से मल्टीप्लाई कर दो, कितना आ गया, इक्कीस सौ। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी बच्चे को कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, काफी आसान क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ये भी काफी आसान क्वेश्चन है। क्या दिया गया है इसमें, उधार ली गई कोई राशि पाँच परसेंट कितनी है, पाँच परसेंट प्रतिवर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज के साथ आठ सौ बयासी रुपये की दो बराबर दो बराबर वार्षिक किस्तों में लौटा दी गई। कितनी? आठ सौ बयासी रुपये की दो बराबर वार्षिक किस्तों में लौटा दी गई। उधार ली गई राशि बतानी है, ठीक है, उधार ली गई राशि बतानी है हमें, कोई भी दिक्कत नहीं है। आपके दर कितनी दी है? पाँच परसेंट। पाँच परसेंट की फ्रैक्शन बताओ, एक बटे बीस कितनी होती है? एक बटे बीस, तो कितना होने वाला? बीस से इक्कीस, बीस से इक्कीस, ठीक है, बीस से इक्कीस। कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं होनी चाहिए। उसने क्या कहा था? आठ सौ बयासी रुपये की दो, कितनी? दो बराबर वार्षिक किस्तों में, दो कहा गया है, क्या करेंगे? स्क्वायर करेंगे। बीस का स्क्वायर कितना हो जाएगा? चार सौ, और इक्कीस का चार सौ इकतालीस। इतना आपको आना चाहिए, ठीक है। इतने तो आप कम से कम तीस तक आपको वर्ग याद होने चाहिए, कम से कम तीस तक तो होने चाहिए, इससे कैलकुलेशन में आसानी होती है। चार सौ इकतालीस दोनों को सेम करेंगे तो यहाँ भी इक्कीस से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी और यहाँ भी इक्कीस से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, ठीक है। इतना आप सीख ही चुके हो। अब यहाँ से करी इक्कीस दूनी बयालीस, चार सौ बीस आ गया, चार सौ इकतालीस हो गया, ठीक है। ये चार सौ था और यहाँ से चार सौ इकतालीस। इतना कुछ करना नहीं होता, बस आपको समझाने के लिए इतना कुछ करना पड़ता है, वरना एक लाइन में इनके आंसर आ जाते हैं बस टेन सेकेंड के अंदर अंदर, ठीक है। अब यहाँ से मैं पूछूं उधार ली गई राशि कितनी है, तो आप कहोगे सर चार सौ बीस और चार सौ कितनी हो गई? आठ सौ बीस। क्लियर है। अब उसने दिया क्या है? उसने दे रखा है आठ सौ बयासी रुपये की दो बराबर, दो बराबर किस्तें, आठ सौ बयासी, आठ सौ बयासी की, ठीक है। तो यहाँ से कितनी है किस्त? आपको सर चार सौ इकतालीस, तो चार सौ इकतालीस की वैल्यू कितनी है? आठ सौ बयासी। एक की वैल्यू बता दोगे? यहाँ देख लो चाहें, चार सौ इकतालीस की वैल्यू कितनी है? आठ सौ बयासी। तो ये इससे कितनी बार कट जाएगा? दो बार। एक की वैल्यू कितनी आएगी? दो। तो आपसे क्या पूछा गया है? उधार ली गई राशि थी, उधार ली गई राशि कितनी थी? आठ सौ बीस। तो एक की वैल्यू कितनी है? दो। तो आठ सौ बीस की कितनी आएगी? मल्टीप्लाई कर दूं, आठ सौ बीस की जब गुणा दो से करेंगे तो कितना हो जाएगा? सोलह सौ चालीस। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। किस्त वाले क्वेश्चन आप बहुत आसानी से कर सकते हैं। किसी बच्चे को कोई दिक्कत है तो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको कम्युनिटी में आपको नंबर मिल जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नेक्स्ट टाइप देखेंगे जब हमसे अवधि पूछता है, ठीक है। बहुत आसान क्वेश्चन होते हैं और बच्चे इसमें फंस जाते हैं, ठीक है। तो मैं बहुत अच्छे तरीके से आपको बताने की कोशिश करूंगा। जैसे क्वेश्चन आप पढ़ेंगे, क्वेश्चन में क्या बोला गया है, क्वेश्चन में कहा गया है तीस हजार रुपये पर सात परसेंट वार्षिक दर से कुछ अवधि के लिए, अवधि का मतलब समय के लिए, ठीक है, कुछ अवधि के लिए चक्रवृद्धि ब्याज चार हजार तीन सौ सैंतालीस रुपये है, तो तुम्हें अवधि बतानी है। कुछ भी नहीं क्वेश्चन में। अगर आपको मेरी जब कि जिस बच्चे ने पहली क्लास से ली है, ठीक है, तो सब कुछ क्लियर होगा। मैं आपसे कहता हूँ, ठीक है, जैसा हम लिखते थे दस से ग्यारह, ठीक है, पिछली क्लास में मैंने आपको पढ़ाया था दस से ग्यारह, जब आपको मूलधन दिया होता था और आपसे चक्रवृद्धि मिश्रधन पूछता था, ठीक है, तो ऐसा करा था हमने, ये कितना हो जाएगा सौ, और यहाँ पे कितना हो जाएगा एक सौ इक्कीस, ठीक है। तो हमको क्या दिया होता था, इसकी वैल्यू हमको दी होती थी मूलधन की, और हमसे इसकी वैल्यू पूछ लेता था या हमसे चक्रवृद्धि ब्याज पूछ लेता था। करे थे क्वेश्चन पिछली क्लास में। अब मुझे बताइए ये क्या आता था हमारा, मूलधन आता था, और ये क्या आता था, मिश्र धन आता था, चक्रवृद्धि मिश्र धन, ठीक है। और उनके बीच का क्या आता था, इक्कीस रुपये, यहाँ से क्या आएगा आपको सर चक्रवृद्धि ब्याज। तो आपको एक बात क्लियर हो रही होगी, एक बात क्लियर हो रही होगी, अगर मैं मूलधन में मूलधन में चक्रवृद्धि ब्याज जोड़ दूं तो वो क्या मिल जाता है मुझे, चक्रवृद्धि मिश्रधन मिलेगा या नहीं। इतनी बात आपको क्लियर है। अगर मैं मूलधन में मूलधन में चक्रवृद्धि ब्याज जोड़ दूं तो चक्रवृद्धि मिश्रधन मिलेगा या नहीं, आपको सर बिल्कुल मिलेगा। तो जब आपको इतनी बात पता है तो क्वेश्चन क्यों नहीं कर पा रहे हो आप? देखो कैसे चुटकियों में क्वेश्चन हो पाता है। तो हम दर के साथ नहीं जाएंगे, क्योंकि अगर दर के साथ जाएंगे तो आपको हो सकता है किसी बच्चे को कन्फ्यूजन हो जाए, ठीक है। इसलिए मैं आपको बिना दर के ही बता देता हूँ, क्योंकि जब हम आसानी से कर सकते हैं तो क्यों हमें परेशान होना, ठीक है। आपको क्या मूलधन पता होना चाहिए और आपको चक्रवृद्धि मिश्रधन पता होना चाहिए, आप अवधि बहुत आसानी से निकाल सकते हो। तो हमें दोनों चीज़ पता कर लेंगे। आप देखेंगे तीस हज़ार क्या है यहाँ पर मूलधन, और चक्रवृद्धि ब्याज कितना है चार हज़ार तीन सौ सैंतालीस। अगर हम मूलधन में चार हज़ार तीन सौ सैंतालीस जोड़ दें तो हमें चक्रवृद्धि मिश्रधन मिल जाएगा, आपको सर बिल्कुल मिल जाएगा। तो क्वेश्चन हो गया हम हमारा, कितना है मूलधन तीस हजार, ठीक है, कितना तीस हजार, और चक्रवृद्धि मिश्रधन कितना है, आपको सर चक्रवृद्धि ब्याज को जोड़ दो मूलधन में तो कितना हो जाएगा चौंतीस हजार तीन सौ सैतालीस। किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक। अब हमें यहाँ पर क्या करना होता है, हमें जब हमारे पास मूलधन हो और चक्रवृद्धि मिश्रधन हो और हमसे अवधि पूछे तो हमें यहाँ पर क्या सोचना होता है, ठीक है। ये क्या है, मूलधन है और ये क्या है, चक्रवृद्धि मिश्रधन। अब हमें यहाँ पर क्या सोचना है, हमें सोचना है क्या ये तीस हजार किसी संख्या का वर्ग है या घन है, या फिर हमें ये पता हो ये किस संख्या का वर्ग है या घन है। आपको सर हमारे कुछ पता नहीं चल रहा, हमारे याद नहीं है या फिर हमें पता नहीं चल रहा, ठीक है। जब भी ऐसा लगे पता नहीं चल रहा तो आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, सबसे छोटी संख्या से काटना शुरू करना है इन दोनों को। दो से काटेंगे तो ये कटेगा नहीं क्योंकि इसके पीछे सेवन है, ठीक है, तो दो से तो कटेंगे नहीं। अब हमें तीन से काटना है इसको, किससे काटेंगे, तीन से। तीन से काटेंगे तो ये कितना आ जाएगा, दस हजार, ठीक है। यहाँ कितना आ जाएगा, तीन ही गना तीन, तीन ही गना तीन, तीन चौक बारह, तीन चौक बारह, तीन नम सत्ताईस। क्लियर है? किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं है यहाँ तक? आप मुझे बताइए क्या दस हजार ही किसी का वर्ग है? दस हजार किसी का वर्ग है? बताओ मुझको। आपको सर बिल्कुल बिल्कुल पता है किसका है ये, हंड्रेड का। कि, किसका है, हंड्रेड का स्क्वायर। क्या है ये, स्क्वायर। तो हमारा आंसर कितना आ गया यहीं से, दो वर्ष। कितना आ गया, दो वर्ष। इसे आप नहीं भी पता तब भी कोई दिक्कत नहीं है, वरना ये कितने का होता है, एक सौ सात का, एक सौ सात का होता है, ठीक है। क्योंकि सात परसेंट दर थी तो यहीं से भी देख सकते हैं आप, यहाँ से भी आपको क्लियर हो रहा होगा, सौ से एक सौ सात, ठीक है। तो क्या है ये, क्या है, स्क्वायर। तो हमारी कितनी अवधि आ गई, दो वर्ष। यहाँ पे क्यूब बनता तो कितनी अवधि आती, तीन वर्ष। क्लियर? किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं है ना? कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में और आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि हम जो करते थे दस से ग्यारह एक वर्ष के लिए, फिर दस से ग्यारह करते थे दूसरे वर्ष के लिए, ठीक है, ऐसे तो करते थे। या मैं इसे ये भी तो बोल सकता हूँ दस का स्क्वायर ग्यारह का स्क्वायर, ठीक है, वही बात हुई ना, तो वही तो हम कर रहे हैं, ये भी दो वर्ष के लिए है ना, समझ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी आसान है, ठीक है। इसमें क्या दिया हुआ है, अठारह सौ रुपये का दस परसेंट वार्षिक दर से एक अवधि का चक्रवृद्धि ब्याज तीन सौ अठहत्तर रुपये है, तदनुसार वह अवधि कितने वर्ष की है। कुछ भी नहीं है, देखते ही क्वेश्चन को सोल्व कर दो। क्या करना है, मूलधन कितना, अठारह सौ, मिश्रधन कितना हो जाएगा, आपको सर मूलधन में चक्रवृद्धि ब्याज जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, मिश्रधन मिल जाएगा। आठ सौ में जोड़ेंगे, अठारह सौ में जोड़ेंगे, सॉरी कितना, अठारह सौ, अठारह सौ में तीन सौ अठहत्तर जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, इक्कीस सौ अठहत्तर। अब तुम्हें इन दोनों में से ये किसी का वर्ग होता है क्या, या ये किसी का वर्ग या घन होता है, आपको सर पता नहीं चला, अठारह सौ तो नहीं होता, नहीं होता तो फिर सबसे छोटी संख्या से काट लेंगे, किससे, दो से काटेंगे तो कितना हो जाएगा ये नौ सौ, और ये कितना हो जाएगा, दो से काट दो ढाई बीस, एट नाइन, ठीक है, इतना ही हो जाएगा। किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं है, अब तो बता सकते हो या नहीं? अब बताओ मुझे नौ सौ किसी का वर्ग होता है, आप अब देखते ही क्या दोगे, सर क्या बात कर रहे हो, ये तो तीस का वर्ग होता है। तो बस आपको इससे ही पता चल जाना है, जब आपका वर्ग आया ना तो ऊपर क्या है, स्क्वायर आया, तो हमारा आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर ए, दो वर्ष, ठीक है। और ऊपर कितनी घात, तीन आती पावर, तो कितना हो जाता हमारा, तीन वर्ष, क्लियर है। और आपसे अगर ये पूछूं ये किसका होता है तो आसानी से बता दोगे तैंतीस का होता है, तैंतीस का स्क्वायर, ठीक है। काफ़ी आसान है या नहीं, बहुत ज़्यादा आसान है, कर सकते हो या नहीं, कर लोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं और उसको भी समझ लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को समझेंगे। दस परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से आठ हज़ार रुपये की धनराशि कितने समय में नौ हज़ार दो सौ इकसठ हो जाएगी, जबकि ब्याज अर्धवार्षिक रूप में संयोजित हो। इसका भी ध्यान रखना है लल्लू, इसका भी आपको ध्यान रखना है। अर्धवार्षिक बोल दिया यहाँ पे, वार्षिक नहीं बोला है, क्या है, अर्धवार्षिक बोला है। तो कैसे करेंगे, कुछ भी नहीं है। कितना है, आठ हजार, आठ हजार कितनी हो जाती है, कितने समय में नौ हज़ार दो सौ इकसठ हो जाएगी। अब तो इसने डायरेक्टली दे रखा है चक्रवृद्धि मिश्रधन कितना, नौ हज़ार दो सौ इकसठ। अभी आपको पता है नौ हज़ार दो सौ इकसठ, मैंने अभी एक दो क्वेश्चन पहले ही आपको बताया था क्या होता है, एक क्यूब होता है ना किसी का, किसका होता है आपको एकदम पता चलना चाहिए। ये भी आपको पता है बीस का, ठीक है, और यहाँ पे किसका, इक्कीस का घन। बता सकते हो, कोई दिक्कत तो नहीं है, अभी बताया था या नहीं, आपको ये डायरेक्टली पता होने चाहिए। क्लियर है, कोई दिक्कत किसी बच्चे को नहीं होनी चाहिए। तो कितना आप यहाँ से डायरेक्ट, एक तो ऑप्शन में तीन वर्ष है नहीं, ठीक है, अगर दे देता तो आप उसको मत लगा देना कभी, तीन वर्ष आपको ऑप्शन मिल जाए ऐसे क्वेश्चन में और उसमें अर्धवार्षिक बोला हो, ठीक है, तो कितना यहाँ से तीन वर्ष, अगर वार्षिक दिया होता तो कितना हमारा आंसर हो जाता, तीन वर्ष हो जाता। अगर यहाँ पर अर्धवार्षिक ना बोला होता, अर्धवार्षिक रूप में संयोजित, तो हमारा आंसर कितना हो जाता, तीन वर्ष हो जाता। बट हमें यहाँ से क्या बोला, अर्धवार्षिक बोला है, तो अर्धवार्षिक में क्या करेंगे हम, दो से भाग कर देंगे इसको, ठीक है। दो से भाग करेंगे तो दो एक का ना दो, कितना बचेगा, एक सही एक बटे दो डेढ़ वर्ष। आंसर कौन सा होएगा हमारा, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर, किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं है। अर्धवार्षिक बोलेगा तो हमें क्या कर देना है, जो हमारा समय आएगा उसको क्या कर देना, दो से भाग कर देनी है, हमारा आंसर आ जाएगा। क्लियर है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। इसको भी आप अपने आप से कर सकते हो, बिल्कुल सेम क्वेश्चन तो है वो, बिल्कुल उसी की तरह है देखो, ठीक है। कितना है यहाँ पर, अस्सी हज़ार दे रखा है, कोई दिक्कत नहीं है। Nine two six one zero, इस जीरो से ये जीरो ख़त्म कर दूंगा मैं, तो कितना हो गया, आठ हज़ार ही बन गया ना। फिर वही तो क्वेश्चन हो गया। अब कितना बन गया, देखो यहाँ से शुरू से देखो कितना था, अस्सी हज़ार था, ठीक है। कितना, कितनी हो जाती है राशि, बयानवे। कोई दिक्कत तो नहीं है। अब तो डायरेक्ट आपको क्या पता है, मूलधन पता है और मिश्रधन पता है, तो अब कुछ दिक्कत ही नहीं है। अगर मूलधन पता होता और चक्रवृद्धि ब्याज दिया होता तो मूलधन में चक्रवृद्धि ब्याज जोड़कर मिश्रधन पता कर लेता और इस टाइप से क्वेश्चन को सॉल्व कर देता। तो यहाँ से जीरो हटा दें तो कितना बचने वाला है, यहाँ से आठ हज़ार, यहाँ से बयानवे इकसठ। अब आप बता सकते हो बहुत आसानी से, ये क्या है, बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह तो है। किसका क्यूब था ये, ठीक है, ये बीस का। क्लियर है, किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं है। आंसर कितना आना चाहिए, कोई बच्चा धोखे से ये मत लगा देना तीन वर्ष। यहाँ को भी देख लियो आंखें खोल के, अर्धवार्षिक बोला है उसने, तीन वर्ष तो आ गया, पर अर्धवार्षिक देख लेना। अगर अर्धवार्षिक नहीं बोला होता तब तो हमारा तीन हो जाता, अगर उसने वार्षिक बोला होता तो। बट अर्धवार्षिक बोलेगा तो इसका क्या कर देंगे हम, दो से डिवाइड कर देंगे इसको, फिर कितना जाएगा, एक सही एक बटे दो, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है, किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बत्तीस सौ रुपये की राशि दस परसेंट वार्षिक दर पर त्रैमासिक आधार पर चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेश करने पर तैंतीस सौ बासठ रुपये हो जाती है, तदनुसार उस निवेश की अवधि ज्ञात कीजिए। कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। कितना, बत्तीस सौ रुपये।
कितनी हो जाती है? तैंतीस बासठ। ठीक है, अब आपको यहीं से पता होना चाहिए क्या बत्तीस सौ किसी का वर्ग होता है, किसी का घन होता है। आपको सर याद नहीं आ रहा, तो याद नहीं आ रहा तो मैं क्या कहूँगा, अगर आपको नहीं पता चल रहा बट आपको याद होने चाहिए तीस तक कम से कम। ठीक है, वर्ग और घन आपके तीस तक याद होने चाहिए। मैं बार बार आपसे कह रहा हूँ, कैलकुलेशन में आपको बहुत हेल्प मिलती है। तो आपको क्या कर लेना है, आपको सबसे छोटी संख्या से इनको डिवाइड करना है। किससे काट सकते हैं हम इसको? दो से काट सकते हैं। जब हमने दो से काटा तो ये कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा? सोलह सौ। ठीक, क्लियर है? बताओ आपको सब बिल्कुल क्लियर है। ये कितना हो जाएगा जब इसको दो सौ काटेंगे? सोलह सौ इक्यासी। कोई दिक्कत नहीं है। अब सोलह सौ देखते ही बच्चा समझ जाएगा एकदम कि यार ये तो चालीस का वर्ग होता है, क्योंकि चालीस गुणा चालीस बराबर सोलह सौ हो गया ना। ठीक है, तो इतना तो आपको आना चाहिए कि इसका चालीस का वर्ग होता है ये, और ये किसका होता है? इकतालीस का होता है। बस आपको एक का पता चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। एक का भी पता आना आपको तो तब भी कोई दिक्कत नहीं है। तो कितना हो गया हमारा? दो वर्ष। दो वर्ष मत लगा देना, गलत है ये, क्योंकि उसने क्या बोला है यहाँ पे, त्रिमासिक आधार पर। अगर यहाँ त्रिमासिक ना बोल के वार्षिक बोला होता, ठीक है, वार्षिक आधार पर चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेश करने पर इतनी हो जाती है, तो आपका आंसर दो वर्ष हो जाता। बट यहाँ पे क्या है, त्रिमासिक। अगर यहाँ पर अर्धवार्षिक होता, त्रिमासिक की जगह अर्धवार्षिक होता, तो मैं इसको किससे डिवाइड करता, दो से डिवाइड करता। ठीक है, बट यहाँ पर क्या है, त्रिमासिक है, तो किससे डिवाइड करूंगा, चार से डिवाइड करूंगा। चार से डिवाइड करूंगा कितना आ जाएगा, एक बटे दो वर्ष। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? क्लियर है? किसी बच्चों को कोई दिक्कत तो नहीं है? अर्धवार्षिक होता तो किससे डिवाइड करता, दो से डिवाइड करता। त्रिमासिक है तो किससे डिवाइड करूंगा, चार से डिवाइड करूंगा। अब आप बहुत आसानी से इस टाइप क्वेश्चन कर सकते हो या नहीं, अपनी बुक के क्वेश्चन लगाने की कोशिश करना। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इस टाइप के क्वेश्चन और कर लेते हैं। ठीक है, इसमें बच्चे कंफ्यूज रहते हैं। इसमें क्या बोला गया है, एक धनराशि वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर दो वर्षों में पाँच सौ और तीन वर्षों में पाँच सौ चालीस रुपये हो जाती है, तदनुसार उस चक्रवृद्धि ब्याज की वार्षिक दर कितनी है। दो वर्ष में कितनी, पाँच सौ, और फिर कितनी हो जाती है तीन वर्ष में, पाँच सौ चालीस। ये कितनी थी दो वर्ष में, ये कितनी होती है तीन वर्ष में, पाँच सौ चालीस। तो इसमें तो कुछ भी नहीं है। क्या पूछा हमसे? उस चक्रवृद्धि ब्याज की वार्षिक दर कितनी है? दर पूछी है ना, तो कुछ भी नहीं है। ये बताओ मुझसे कितना ब्याज? चालीस का, किस पर? पाँच सौ गुणा हंड्रेड, दो जीरो से दो जीरो, पाँच अट्ठे चालीस, आठ परसेंट करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी बच्चे को कोई दिक्कत, कोई भी दिक्कत तो नहीं है ना? कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज पर चार वर्षों में तीन हज़ार आठ सौ चालीस हो जाती है और पाँच वर्षों में तीन हज़ार नौ सौ छत्तीस है। ये ये पूर्ण विराम का चिन्ह है, कभी इसे एक में काउंट कर लो, ठीक है। कितना? एक धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज पर चार वर्षों में तीन हज़ार आठ सौ चालीस हो जाती है और पाँच वर्षों में तीन हज़ार नौ सौ छत्तीस, तदनुसार ब्याज की दर कितनी है? कुछ भी नहीं क्वेश्चन में, कितनी थी? तीन हज़ार आठ सौ चालीस से कितनी हो जाती है? तीन हज़ार नौ सौ छत्तीस, ठीक है। ये नहीं कभी इसे काउंट करो, कितनी है? तीन हज़ार नौ सौ छत्तीस। तो मुझे बताओ कितनी बढ़ी, कितना ब्याज? आप कहोगे सर नाइन्टी सिक्स का, कितना? नाइन्टी सिक्स, किस पर? तीन हज़ार आठ सौ चालीस गुणा हंड्रेड, ठीक है। कर सकते हो या नहीं कर सकते? इस जीरो से ये जीरो खत्म, क्लियर है। बारह से काट लेंगे, बारह अट्ठे छियानवे, बारह तिया छत्तीस और बारह दूनी चौबीस, आठ तिया कितने होंगे? आठ चौक बत्तीस। आपको सर आठ चौक बत्तीस, नीचे कितना आ गया? चार, ऊपर कितना बचा? टेन। तो जब टेन को डिवाइड करेंगे फोर से तो कितना जाएगा? टू पॉइंट चार दूनी आठ, कितना बचेगा? दो, चार पंजे बीस, टू पॉइंट फाइव परसेंट। किस ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, काफ़ी आसान क्वेश्चन थे और एक एक क्वेश्चन को हमने बहुत अच्छे समझने की कोशिश की है, ठीक है प्यारे बच्चों। तो आपको विश्वास दिलाता हूँ, आपको कोई भी एग्जाम हो, आपको मैथ्स बहुत स्ट्रॉन्ग करा दूंगा। अभी हम बिल्कुल बेसिक से लेके चल रहे हैं, बिल्कुल जीरो से चल रहे हैं, ठीक है। आपको इतना तो आना ही चाहिए। जब मैं आपको प्रैक्टिस कराऊंगा ना, जब मैं आपको प्रैक्टिस शुरू कराऊंगा, प्रैक्टिस सेट आपके लगवाऊंगा, ठीक है। अभी क्या करें, हम हर, हर चैप्टर को अच्छे से कंप्लीट कर लेते हैं। जब हम प्रैक्टिस सेट लगाएंगे तो उसमें जो भी नए लेवल के क्वेश्चन होंगे तो उनको ऐड करूंगा और साथ में जो भी आपके नए नए टाइप के क्वेश्चन आते रहेंगे वो भी आपके कंप्लीट होते रहेंगे। कम से कम आपका इतना तो होना चाहिए कि अगर किसी में मैथ कितने का आता है, पच्चीस का मैथ आता है, तो कम से कम आपके अठारह बीस तो हो जाने चाहिए, ठीक है। और जो आपके छः से सात बचे क्वेश्चन उनको हम किस में कंप्लीट करेंगे, जब मैं आपको प्रैक्टिस सेट लगवाऊंगा तो एक एक क्वेश्चन आपके कंप्लीट करा दूंगा। विश्वास रखिए twenty five upon twenty five आपका जिसमें मैथ आता होगा पूरे में से पूरे करोगे, ये मैं आपसे वादा करता हूँ, ठीक है। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, ठीक है। रीजनिंग मैंने आपकी बहुत अच्छे से कंप्लीट करा दी है, कोई भी बच्चा ये नहीं कह सकता जिसने अगर सभी क्लासें, शायद एक सौ अस्सी के आसपास क्लासें हैं, आपने सभी क्लासें अच्छे से देखी हैं तो एक आध क्वेश्चन हो सकता है आपसे ना हो, वरना एक एक क्वेश्चन आप किसी भी एग्जाम का फोड़ कर आओगे, ये मैं आपसे वादा करता हूँ, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही था। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर चाहते हो, अगर अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।